Hello friends, welcome to Nand Kishore classes. Question आपकी स्क्रीन पे है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ही डिफरेंट टाइप का क्वेश्चन है। ध्यान से देखिए, ये इनवर्स प्रोपोर्शनैलिटी का क्वेश्चन है। मैं पहले बता दूं, बहुत ही अच्छे तरीके से समझिएगा और कंसेप्ट ऐसा यूज होगा जो आप इस क्वेश्चन का आंसर बिना Solve किए बता सकते हैं विद इन सेकेंड। लेकिन पहले कंसेप्ट अच्छे से समझते हैं। It is given that y is equal to k over x. Y कितना दिया है? K over x. अभी देखना, यहां से आपको आइडियाज मिलने स्टार्ट हो जाएंगे कि y अगर k over x है, अभी देखो ना आगे लिखा है कांस्टेंट k, तो k तो कांस्टेंट है, तो y equal to k upon x का मतलब क्या हुआ कि x और y दोनों इनवर्सली प्रोपोर्शनल हैं। मतलब अगर x बढ़ेगा तो y कम होगा, x कम होगा तो y बढ़ेगा, ठीक है ना। वैसे भी डिवीजन ऑफ फ्रैक्शंस का तो यही एक मेथड होता है, यही एनालिसिस हम करते हैं वहां से कि ठीक है ये डिनोमिनेटर में है ना, डिनोमिनेटर बड़ा होगा तो आंसर छोटा आएगा, डिनोमिनेटर छोटा होगा तो आंसर बड़ा आएगा, राइट। पहले इसी चीज़ को भी क्लैरिफाई कर सकते हैं। जैसे मैं अगर कहूँ कि टेन बाई टू है तो इसका आंसर फाइव होता है, टू से काटोगे तो। लेकिन अगर टेन बाई फाइव होगा तो आंसर देखो टू आएगा। क्लियर है ना। डिनोमिनेटर छोटा तो फाइनल आंसर बड़ा, डिनोमिनेटर बड़ा तो फाइनल आंसर छोटा। तो यही कंसेप्ट यहां पर यूज करने वाले हैं। चलिए खैर आगे देखते हैं। और हमें x की रेंज भी दे रखी है, x lies between one and ten. That means अगर मुझे सबसे छोटी वैल्यू लेनी पड़े x की तो वन, सबसे बड़ी वैल्यू लेनी पड़े तो टेन। यहां पर ये है, ये सिंबल इस तरह से होगा। तो अब आगे देखते हैं, find constant k if smallest value of y is five. अभी हमें क्या कहा है कि स्मॉलेस्ट वैल्यू ऑफ y कितनी है, फाइव है। यानी कि ये जो y है ना, सबसे छोटी वैल्यू अगर y की फाइव ले लें, मैं मान लो फाइव ले लूं यहां पर, तो बताओ k कितना है। कंसेप्ट क्या समझना है, दोनों इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। अगर y सबसे स्मॉलेस्ट वैल्यू है तो x की लार्जेस्ट वैल्यू होगी, और x की लार्जेस्ट वैल्यू कितनी दे रखी है, टेन। तो मुझे यहां से x की वैल्यू कितनी लेनी है, टेन लेनी है। और यहीं पर Solve करेंगे तो टेन इधर फाइव से मल्टीप्लाई होगा, राइट, और हमारी k की वैल्यू कितनी आ जाएगी, फिफ्टी आ जाएगी जी। तो फर्स्ट पार्ट में हमें k निकालने को बोला है ना, तो k is fifty. आप नेक्स्ट स्टेप लिख सकते हो, this implies value of k is fifty. So we are done with first part. अब सेकंड पार्ट देखिए, Find largest possible value of y. अब मुझे y की लार्जेस्ट वैल्यू निकालनी है। अगर y लार्जेस्ट होगा तो x स्मॉलेस्ट होगा। K तो मैंने निकाल लिया, कांस्टेंट है वो कितना है, वो तो चेंज नहीं होगा ना, कांस्टेंट नेवर चेंजेस, तो k तो 50 ले लेंगे। अब y लार्जेस्ट है तो x स्मॉलेस्ट है। अब स्मॉलेस्ट वैल्यू ऑफ x कितनी है, 1। 50 बाय 1 क्या होता है, 50 ही रहेगा। दैट मीन्स बी पार्ट का आंसर भी 50, ए पार्ट का आंसर भी 50। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। आई होप आपको ये कंसेप्ट इनवर्स प्रोपोर्शन का जो हमने यूज़ किया अच्छे से समझ आया है। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक और शेयर जरूर करिए। Thank you so much.